Hello everyone, this is Dr.Jeevesh yadav. तो जैसे कि हर एक स्टेट की काउंसलिंग डेट आती जा रही है, तो यहाँ पे अगेन जो है एक नया स्टेट जिसका notification आ गया है। तो ये जो है 50% जो ऑल इंडिया कोटा के लिए है, ठीक है, उसी के लिए ही notification है। तो यहाँ पे आपको जो है मैं पूरा बता देता हूँ, ये गुजराती स्टेट का जो है स्टेट जो है काउंसलिंग कंडक्ट करा रहा है, उससे रिलेटेड notification है। तो स्टार्ट करते हैं अपन, क्या बोला गया है इस notification में। और जिनको भी कुछ भी क्यूरी वगैरह है, कुछ भी पूछना है, वो Instagram पेज वैद्य जीवेश यादव के ऊपर आकर के मुझे मैसेज करके अपनी क्यूरीज पूछ सकते हैं। क्या लिखा गया है, admission committee for professional post graduation medical education course, government of Gujarat, advertisement for online registration and document verification. तो यहाँ पे बोला गया है schedule of online registration and document verification for admission of government seat, management seat and NRI seat in first year for MD MS Ayurveda and MD homeopathy post graduation course including 50% ARI seats of Ayurveda and homeopathy post graduation course in self financed institute in government and self financed college for academic year 2023-24 as follow. तो यहाँ पे आपका जो है रजिस्ट्रेशन एंड वेरिफिकेशन के से रिलेटेड एंड सीट अलॉटमेंट से रिलेटेड ही मतलब जो शेड्यूल है वो आपका जारी किया गया है। जो 15% जो सीट्स हैं, ठीक है, जो गुजरात के अंतर्गत वेरी करते हैं, जो आपके गवर्नमेंट प्राइवेट जो कॉलेज है उसके लिए तथा जो गवर्नमेंट एडेड कॉलेज है उनके लिए। तो क्या क्या चीज़ें बोली गई हैं वो अपन यहाँ पे क्लियर कर लेते हैं। तो online pin purchase for website and admission committee, तो ये आपका जो डेट है वो आपका बताया गया है 6/10/2023 से लेकर के 8/10/2023। इसके अलावा फॉर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन, ऑनलाइन जो रजिस्ट्रेशन है वो आपका 6/10/2023 से लेकर के 8/10/2023 है। फिर document verification and submit of photocopy of document at help centre, ठीक है, तो यहाँ एक हिसाब से फिजिकली आपको जा कर के जो सेंटर है वहाँ डॉक्यूमेंट को वेरीफाई कराना पड़ेगा। तो document verification and submit of a photocopy of document at help centre वो आपका बताया गया है 6/10/2023 से लेकर के 9/10/2023। अब यहाँ पे कुछ नोट पॉइंट भी बोला गया है। क्या बोला गया है, candidate who are eligible as per AIPGT 2023 as well as Ayush Ministry New Delhi and have passed BAMS BHMS course for the University of Gujarat state are eligible for state quota including 10% management quota seat as well 50% all India quota seat of SF colleges. ठीक है, तो जो जिन लोगों ने BAMS जो है गुजरात स्टेट से किया है या गुजरात की यूनिवर्सिटी से किए हैं, उनके लिए जो है 10% और जो है जो एलिजिबिलिटी स्टेट जो कोटा का जो 10% मैनेजमेंट कोटा का जो सीट है उसके लिए भी उन लोग एलिजिबल रहेंगे। साथ ही साथ 15% ऑल इंडिया कोटा के सीट के लिए भी एलिजिबल रहेंगे। ये पहला पॉइंट बोला गया है। सेकंड पॉइंट में बोला गया है candidate who are eligible as per AIPGT 2023 criteria as well as Ayush Ministry New Delhi and have passed BAMS BHMS from the universities of any other state of India are eligible only for 50% all India quota seat of S P S F I colleges. यानी कि कहने का मतलब ये है जिन लोगों ने BAMS या BHMS other state के यूनिवर्सिटी से किए हैं वो ऑल इंडिया कोटा के 15% सीट्स के लिए एलिजिबल रहेंगे। ठीक है, यहाँ पे दो चीज़ें हैं, मैनेजमेंट कोटा के लिए जो स्टेट का जो अलग से मैनेजमेंट कोटा है 10% उसके लिए तो वहाँ जिन्होंने गुजरात स्टेट में BAMS किया है उन लोग एलिजिबल रहेंगे और 15% के लिए भी एलिजिबल रहेंगे। लेकिन जिन्होंने बाहर के स्टेट से किए हैं BAMS वो सिर्फ 15% ऑल इंडिया कोटा के लिए एलिजिबल रहेंगे। फिर उसके बाद में बोला गया for online registration pin can be purchase through online payment two thousand rupees. तो 2000 रुपीज़ जो है आपको पे करने हैं। इसमें बोला गया है and do online registration from website. तो वेबसाइट के ऊपर ये जो आपका वेबसाइट बताया गया है W W M E D A D M Gujarat dot O R G के ऊपर आपको जा करके रजिस्ट्रेशन वगैरह करना है। उसके बाद में बोला गया है तो must go to help centre with thy required certificate and registration slip. ठीक है, फिर रजिस्ट्रेशन स्लिप और जो भी आपके सर्टिफिकेट है उसको पकड़ करके आपको जो हेल्प सेंटर है वहाँ पे आपको जो डॉक्यूमेंट है, ठीक, उसको वेरीफाई करने के लिए जाना है। तो यहाँ पे बोला गया application verification at the help centre will be closed on Sunday and other public holidays, then above process will be continue for the rest of the day. ठीक है, तो जो एप्लीकेशन का जो वेरिफिकेशन है, ठीक है, वो संडे को तो बंद ही रहेगा और जो जनरल हॉलीडेज़ रहते हैं गवर्नमेंट हॉलीडेज़ उसमें भी बंद रहता है, बाकी दिन आप जा कर के करा सकते हो। फिर बोला गया detail information about admission process is available website W W M E D A D M Gujarat dot O R G. Please visit this website frequently for update information by the admission committee. ठीक है, तो ये यहाँ पे बताया गया है। यहाँ पे इसके बाद में बताया गया है importance now onward all information regarding admission process will be publish only on website of admission committee. ठीक है, तो इसी कमी जो वेबसाइट है उसी के ऊपर जो भी आपकी बाकी चीज़ें हैं वो आपकी आएगी। ठीक है, तो ये जो है notification आपका आया हुआ है, तो मैंने आपको बता दिया, और जो भी स्टेट का मुझे पता चलता जाएगा मैं बताता जाऊँगा। ओके, ठीक है, तो फिर thank you.